चलिए भाई, <clears throat> तो लास्ट टाइम पे हम लोगों ने बेसिकली क्या डिस्कस कर लिया था, हम लोगों ने एक अपना कंट्रोलर बना लिया था, राइट। और कंट्रोलर के करस्पॉन्डिंग हम लोगों ने अपना एक एंटिटी तैयार कर लिया था, राइट। तो एंटिटी क्या होती है बेसिकली, एंटिटी का मतलब हो गया आपकी एक जावा बीन क्लास, जिस क्लास के एक ऑब्जेक्ट का काम होता है डेटाबेस में डेटा को स्टोर करना, राइट। तो एंटिटी को हम परसिस्ट क्लास बोल सकते हैं क्योंकि इस क्लास के एक ऑब्जेक्ट से बेसिकली हमारे पास डेटा जो है डेटाबेस में स्टोर होने वाला होता है, राइट। तो यहाँ पे जो कुछ एडिशनल हमारे पास इंपोर्ट लगा हुआ है, मैं हटा देता हूँ, जो येलो कलर का साइन है ना, तो इससे कोई वार्निंग वार्निंग कोड में नहीं रहेगी, ठीक है ना। ठीक है, तो एंटिटी क्लास जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होती है क्योंकि जब इस क्लास को बनाया जाता है तो ये पहले ध्यान में रखा जाता है कि भाई आपके पास डेटा कितना लेना है या कितना देना है। तो जितना आपको डेटा इनपुट देना है उस हिसाब से आप जो है एंटिटी क्लास डिज़ाइन करते हो, उतने फील्ड उतने डेटा मेंबर इस तरह से आप क्रिएट करते हो, है ना। और फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अपनी एंटिटी क्लास में थोड़ा सा चेंजेस करूँगा, राइट। तो एंटिटी क्लास को मैं कैसा बदलूँगा, मैं आपको थोड़ा यहाँ से अपनी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो एंटिटी क्लास है उसको ले लेता हूँ। मैंने ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट में बनाया हुआ है, तो थोड़ा सा मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ। हम्म? तो देखिए वैसे डेटा में मतलब एंटिटी क्लास के अंदर जो डेटा मेंबर होता है वो अपने अकॉर्डिंगली आप घटा बढ़ा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जितना आपको एडिशनली डेटा बढ़ाना है या घटाना है अपने हिसाब से वो ले सकते हो, है ना। तो, तो मैं बेसिकली एक यूज़र रजिस्ट्रेशन के लिए एंटिटी क्लास बना रहा हूँ, जिसमें देखिए मैंने यहाँ पे ये सारा डेटा मेंबर ले लिया, ठीक है। तो ये जितना भी डेटा मेंबर है तो सब हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करके यूज़र नाम की क्लास है ना, हाँ यूज़र क्लास है और ये सब कुछ हमारा वही है, तो हम पूरा ही कॉपी कर लेते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो और उसके बाद यहाँ पे जाके, लेकिन हमने यहाँ पे ये लॉम्बॉक वगैरह शायद नहीं लगाया होगा, जो भी है। तो वैसे मैं डेटा मेंबर ही मुझे देखना है, मैं एक इमेज स्टोर करने के लिए इमेज यूआरएल बेसिकली ले रखा हूँ। इमेज का नाम, ऐसे बहुत सारा डेटा मेंबर्स यहाँ पे है एडिशनली। तो नेम हो गया, इमेज यूआरएल हो गया, email, mobile, pass, status, OTP, इस तरह से कुछ हम और एडिशनल डेटा मेंबर ले लेते हैं जो कि अपने प्रोग्राम में बस हमें जाके यहाँ पे पेस्ट कर देना है, दैट्स ठीक है। तो no name, email, mobile, pass तो हमारे पास ऑलरेडी था, लेकिन यहाँ पे अलग-अलग बनाया गया है, ठीक है। अच्छा, जब आप किसी मतलब प्रॉपर्टी को बनाते हो तो वहाँ पे कॉलम का लेंथ वेंथ भी आप डिसाइड कर सकते हो, डिफाइन कर सकते हो कि कॉलम का लेंथ वगैरह आप क्या लेना चाहते हो, है ना। तो फिलहाल ये जो आईडी है ये तो प्राइमरी की के लिए है जो हमने यहाँ पे बनाया है। नेम ले लिया और इमेज को स्टोर करने के लिए, जैसे कोई भी बंदा आएगा, कोई भी यूजर रजिस्ट्रेशन करेगा किसी ऐप से, तो उसकी प्रोफाइल पिक्चर वगैरह अपलोड करेगा, राइट। उसके लिए हमने इमेजेस लिया है। और यहाँ पे अगर कॉलम का लेंथ आप स्पेसिफाई करना चाहते हो तो आप यहाँ से ऐसे एट द रेट कॉलम करके हमारे पास एनोटेशन होता है जिसमें आप length is equal to specify कर सकते हो कि इसका लेंथ कितना बड़ा हो, Image यूआरएल कितना बड़ा हो, है ना। इस तरह से आप ये सारी चीज़ें ले सकते हैं। एंड, uh, यहाँ पे बेसिकली हमने एक ट्रांजिएंट एनोटेशंस लगाया है अपने एक मेंबर के आगे, तो मैं परसिस्ट वाला ट्रांजिएंट ले लेता हूँ और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे मल्टी पार्ट फाइल वाला लिया है, राइट। तो देखिए मल्टी पार्ट पे काम करने के लिए आपको, अ, जो मैंने मल्टी पार्ट की जो प्रॉपर्टीज़ ऐड करी हुई थी वो आपको ऐड करना पड़ेगा सबसे पहले। वो मैंने अपने एप्लीकेशन से हटा दिया था। ये फाइल अपलोडिंग के लिए है, जब कोई भी बंदा अपनी प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करेगा तो फाइल अपलोडिंग के लिए बेसिकली मल्टी पार्ट की ज़रूरत पड़ती है हमें। तो मैं वो मल्टी पार्ट का जो, अ, ऑलरेडी एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज़ है वो अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर देता हूँ। तो मैं ये सारा चीज़ एक जगह से कॉपी कर रहा हूँ तो मैंने पहले प्रोजेक्ट में बना रखा है, जैसे enable multi part true, maximum size और मिनिमम साइज यहाँ पे हम स्पेसिफाई करते हैं बेसिकली। तो <clears throat> इसको इनेबल करने के बाद अब ये मल्टी पार्ट की जो हमारी लाइब्रेरीज है, है ना, पहले तो हम ये लिस्ट को इंपोर्ट कर लेते हैं। ट्रांजिएंट लिस्ट टाइप का वेरिएबल बनाया हुआ है तो इसे हमने इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। And then multi part file ये हमसे मांग रहा है, तो मल्टी पार्ट के लिए बेसिकली ये देखिए spring dot O R G dot multi part यहाँ पे फाइल आ गया, इनेबल हो गया। तो ये सारा चीज़ जो है हमें चाहिए होता है। चलिए मैं इसके सारे डेटा मेंबर के बारे में आपको एक एक करके बता देता हूँ। पहले तो मैंने देखिए मल्टी पार्ट कॉन्फ़िग में प्रॉपर्टी में ये चीज़ मैंने ऐड करा है, ये ये फाइल अपलोडिंग के लिए होता है स्पेशली जब आप फाइल अपलोडिंग करना चाहते हो अपने एपीआई के अंदर, ठीक है। <clears throat> और ये हमारा हो गया प्राइवेट डेटा। ओह, ये ऐसा कैसे हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अ, इसका फॉर्मेटिंग करा जा सकता है कि ये फॉर्मेटेड तरीके से थोड़ा सा आए, बट ठीक है, हम इसे मैनुअली कर देते हैं अभी। और यहाँ पे ये, अ, हम्म, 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 ये हमने सारा डेटा मेंबर यहाँ सही है, सब कुछ सही है। टेम्पोरल करके हमारे पास एक, अ, एनोटेशन होता है, ये हमने लगाया हुआ है, तो इसको भी हम इंपोर्ट कर लेते हैं। और टेम्पोरल टाइप जो है इसको भी इंपोर्ट कर लेते हैं, राइट। और ये हमारा डेट क्लास है, इसे भी इंपोर्ट कर लेते हैं जो कि यूटिलिटी वाला है, ठीक है। <clears throat> तो ये हमारा हो गया प्राइवेट डेटा। और इन प्राइवेट डेटा के लिए सेटर गेटर हमें बनाना नहीं है क्योंकि ये सारा हमारे पास बन के आ रहा है। चलिए मैं आपको एक एक करके सारे एनोटेशन का यूज बताता हूँ। चूँकि हमने लोम्बॉक लगाया है तो at the rate data, at the rate constructor E R G S, no R G S constructor, इसके लगाने से हमारे पास हमारे प्रोग्राम में सेटर गेटर और कंस्ट्रक्टर वगैरह आ जाएंगे।
At the rate entity लगाने से हमारी क्लास एंटिटी क्लास बन जाती है, मतलब एक परसिस्ट क्लास बन जाती है जिस क्लास के एक ऑब्जेक्ट में, है ना, कैपेबिलिटी होती है कि डेटाबेस में स्टोर हो सकता है। तो specified that the class is you know an entity and इस क्लास के अंदर हमने एक आईडी नाम का एक फील्ड लिया है वेरिएबल। तो देखिए एंटिटी क्लास जो भी होती है उसके अंदर जो भी वेरिएबल्स होते हैं ना, इन वेरिएबल्स के नेम से ही हमारे डेटाबेस में कॉलम बनता है। तो अगर आप इसको सेव कर दिए हो और एप्लीकेशन रन हो रही होगी, मेरे ख्याल से अभी रन नहीं हो रही है, अगर एप्लीकेशन रन हो रही होगी और इसको सेव करते ही तो हमारा टेबल जो है अल्टर हो जाएगा और अपने आप कुछ नए टेबल्स बन जाएंगे। जैसे आप इस एप्लीकेशन को रन एज स्प्रिंग एप्लीकेशन कर दीजिए, स्प्रिंग बूट एप्लीकेशन, ठीक है। तो जैसे ही हमने इसको run as Spring Boot application करा तो आप यहाँ पे देख सकते हो, है ना, यहाँ पे अभी ये लॉन्च होके आ रहा है, ठीक है। इन the mean while जो है हम अपना डेटाबेस ओपन कर लेते हैं my S Q L. Okay, my S Q L तो हमारा स्टॉप्ड है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो हम माई एस क्यू एल को ओपन कर लेते हैं तब तक, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे माई एस क्यू एल और यहाँ से एंटर कर देते हैं, ठीक है। पासवर्ड का नाम रूट और यूज कर लेते हैं। हमारे डेटाबेस का नाम, हमारे डेटाबेस का नाम था बेसिकली रेस्ट, रेस्ट करके था। I don't know the database name क्या था यहाँ पे बेसिकली, मेरे ख्याल से रेस्ट एपीआई था, रेस्ट एपीआई। और हम यहाँ पे करते हैं DESC users, user table का डिस्क्रिप्शन देखते हैं। तो अब ये देखिए आईडी भी आ गया, ईमेल आ गया, mobile, password, image name, image URL, OTP, registration time, status, इतने सारे हमने फील्ड ले लिए, ठीक है, जिसमें से आईडी हमारा ऑटो इंक्रीमेंट हो गया, ठीक है। तो होता क्या है कि जैसे देखिए ये टेबल हमारा अल्टर हो गया, देखिए इसकी पूरी एसक्यूएल क्वेरी यहाँ पे दिख रहा है टेबल अल्टर होने के बाद। हम्म, आ, यहाँ पे अल्टर टेबल हुआ जिसमें इमेज और ये सारा टेबल बना है, ठीक है। तो चलिए किस टेबल का क्या मतलब है मैं आपको, किस कॉलम का क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ। जैसे हमने आईडी नाम का फील्ड बनाया है, आईडी नाम का प्राइवेट वेरिएबल बनाया है, तो आईडी प्राइवेट वेरिएबल के लिए हमारे डेटाबेस में आईडी कॉलम बन जाएगा, देखिए बन गया। लेकिन आईडी जो है वो ऑटो इंक्रीमेंट है, अगर आप देखिए तो ये ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट हो रहा है और ये प्राइमरी की है। तो प्राइमरी की कैसे बन जाता है, कोई फील्ड प्राइमरी की आप लिख सकते हो। प्राइमरी की बनाने के लिए at the rate ID annotation होता है, तो at the rate I D annotation जिस भी फील्ड के आगे लगा दिया जाएगा वो फील्ड यानी कि वो डेटा मेंबर्स डेटाबेस का कॉलम है, वो प्राइमरी, वो प्रा, वो प्राइमरी की बन जाएगा, मतलब यूनिक होगा, नॉट नल होगा, ठीक है ना। और आइडेंटिटी जो है हम यूज़ कर रहे हैं ऑटो इंक्रीमेंट के लिए। एक ऑटो भी होता है बेसिकली, ऑटो को यूज करोगे तो बेसिकली एक हाइबरनेट सीक्वेंस का एक अलग से टेबल बन जाता है और उसके बेसिस पे वो ऑटो इंक्रीमेंट करता है। बट यहाँ पे हमें बेसिकली वो हाइबरनेट टेबल अलग से नहीं चाहिए होता है, हमें नहीं चाहिए कि अलग से टेबल वेबल बने और उसके बेसिस पे आए ये प्राइमरी की जनरेट हो, क्योंकि प्राइमरी की जनरेशन के अलग अलग टेक्निक होते हैं, जैसे ऑटो होता है, आइडेंटिटी होता है, सीक्वेंस होता है, ठीक है। तो ये देखिए ये अलग अलग है, ये ये इतने सारे ऑटो का ऑटो है। तो ऑटो के केस में क्या होता है कि ऑटो के केस में ये डेटाबेस के अंदर ऑटोमेटिकली एक प्राइमरी की बनता है, नो डाउट, लेकिन इसके लिए डेटाबेस में एक टेबल क्रिएट होता है हाइबरनेट, एक हाइबरनेट सीक्वेंस नाम से, और वहाँ से बेसिस पे वो जो है बताता है कि ये पहले ज़ीरो फिर वन फिर टू फिर थ्री इस तरह से <coughs> सॉरी वन टू थ्री इस तरह से बेसिकली वो एक जो ऑटो इंक्रीमेंट जनरेट करता है। तो आइडेंटिटी के केस में बेसिकली कोई ऐसा एडिशनली कॉलम नहीं मेंटेन होता है, और तो इसीलिए बेसिकली हमने आइडेंटिटी यूज करा है। वैसे भी बहुत सारे तरीके हैं। तो जब भी आप टेबल बनाते हो, सॉरी कोई भी टेबल बनता है तो उसमें हमेशा आईडी एक कॉलम पे तो लगाना ही चाहिए। तो मैंने आईडी नाम का ही फील्ड लगाया, फील्ड बनाया जिसके आगे आईडी लगा दिया। आप ईमेल के आगे लगा सकते हो, हम्म, लेकिन कई ऐसे चीज़ें होती हैं जिनको हमें यूनिक भी करना होता है, राइट। जैसे ईमेल है, ये मुझे यूनिक चाहिए, या मेल चाहिए। जैसे प्राइमरी की तो डेटाबेस में एक बनता है, ये तो आपको पता ही होगा, लेकिन कई ऐसे कॉलम होते हैं जो यूनिक होते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे हम क्या करें, यू एन आई क्यू और कंट्रोल स्पेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे यूनिक कांस्टेंट करके एक एनोटेशन होता है ना। तो यूनिक कंस्ट्रेंट एनोटेशंस ये बेसिकली यहाँ पे देखो कौन सा वाला यूज़ हुआ है, परसिस्ट वाला ही है। तो फिर ये यूनिक कंस्ट्रेंट एनोटेशन जो है ये यहाँ पे कह रहा है कि disallowed for this location. अब यूनिक कंस्ट्रेंट जो है इस लोकेशन पे अलाउड नहीं है। हम्म, ऐसा क्यों भाई? मोबाइल नंबर यू एन आई, ठीक है, यूनिक कंस्ट्रेंट है। तो यूनिक कंस्ट्रेंट जब आप लगाते हो तो आपको क्लास लेवल पे ही बताना पड़ता है ऊपर। तो unique constraint and column name is equal to this, इस तरह से देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एग्जाम्पल के रूप, ठीक है। तो आप अपना यूनिक कंस्ट्रेंट यहाँ पे क्लास लेवल पे ही डिसाइड कर सकते हो। तो सबसे पहले आप एंटिटी लगा दो। वैसे मैं तो नहीं लगाता एंटिटी के बाद टेबल, टेबल लिखोगे तो फिर नेम लिखो, ज़रूरत क्या है। और यहीं पे आप इसके अंदर आप यूनिक कंस्ट्रेंट अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, कि मतलब आप किसी कॉलम को यूनिक बनाना चाहते हो, ठीक, तो आप उसको वहाँ पे दे सकते हैं, राइट। तो यूनिक कंस्ट्रेंट जो है आ, लगा के at the rate unique and column का नाम आप स्पेसिफाई कर सकते हो। तो यूनिक चीज़ हम क्यों बनाते हैं, क्योंकि एक टेबल के अंदर एक ही प्राइमरी की होती है, तो फिर दूसरी चीज़ को यूनिक बनाना ही होता है हमें, तो उसके लिए हम यूनिक की स्पेसिफाई करते हैं। बट अभी हम अपने केस में रहने देते हैं, ज़रूरत नहीं है मुझे, ठीक है, बट आप क्लास लेवल पे लगा सकते हो। तो फ़िलहाल जो है हमारे पास एक प्राइमरी की आईडी हो गया, फिर नेम है। अच्छा, नेम के लिए इन सारे प्राइवेट डेटा के लिए सेटर गेटर हमारे बनाने की ज़रूरत नहीं, एट द रेट डेटा लगा हुआ है, ठीक है। ईमेल, मोबाइल, नेम, पास, अच्छा सबके साथ सबका कॉलम का जो साइज है यहाँ स्पेसिफाई कर दिया गया है कि भैया ये इसका साइज होगा। इमेजेस के लिए भी बता दिया गया, इमेज नेम के लिए साइज दे दिया गया है। अच्छा, अब अगर आप ये देखो कि हमने एक कॉलम बनाया जिसका नाम है इमेजेस, लेकिन अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो इमेजेस की एंट्री कहीं नहीं होगी, क्योंकि इमेज नेम से तो है, इमेज यूआरएल भी है, इमेज नेम है, इमेज यूआरएल है, लेकिन इमेजेस की एंट्री यहाँ नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है इमेजेस की एंट्री यहाँ क्यों नहीं हुई है? अगर आप अपने मतलब किसी भी एंटिटी क्लास में, ठीक है, ये देखिए ये जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ यही कॉन्सेप्ट जो है हमारे android के अंदर जो रूम डेटाबेस है वो ही वहाँ पे भी यही सेम कॉन्सेप्ट यूज़ होता है। तो इसलिए ये चीज़ को अच्छे से अगर आप समझोगे तो वहाँ पे, क्योंकि room database is equivalent to the JPA, और जेपीए क्या है, ओआरएम को अचीव करने का तरीका। तो जब मैं रूम पढ़ाऊँगा तो उसी में ही साथ में आपको बताऊँगा ओआरएम क्या होता है और उसका पूरा कंसेप्ट समझा दूँगा, तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे देखिए हमने एक कॉलम बनाया है, जिस कॉलम के आगे मैंने यहाँ पे क्या लगाया, जिस पर्टिकुलर कॉलम के आगे हमने एट द रेट ट्रांजिएंट लगा दिया। जब हमने किसी कॉलम के आगे एट द रेट ट्रांजिएंट लगाया तो ये पर्टिकुलर कॉलम जो है, ये इस पर्टिकुलर कॉलम की जो एंट्री है ये डेटाबेस में नहीं हुई है ना। यहाँ पे आप अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एंट्री है ही नहीं, ठीक है। तो देखिए ये ट्रांजिएंट बिल्कुल उसी तरह से है जब आपने इनपुट आउटपुट पढ़ा था वहाँ पे ट्रांजिएंट पढ़ा था, तो, आ, तो वहाँ पे बेसिकली क्या था कि आ, अगर आपको याद हो परसिस्टेंसी कंसेप्ट होता है जिसमें एक ऑब्जेक्ट को स्ट्रीम में और स्ट्रीम को ऑब्जेक्ट में हम कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो सीरियलाइजेशन प्रोसेस होता है। Serialization is just a process of converting the object into the stream and stream into the object. और जब सीरियलाइजेशन होता था और हम अब चाहते थे कि हमारे क्लास के अंदर कोई डेटा जो है वो परसिस्ट ना हो, सीरियलाइजेशन में हिस्सा ना ले, तो उसको ट्रांजिएंट बना देते थे। उसी तरह से आप जिस फील्ड के आगे एट द रेट ट्रांजिएंट लगा दोगे ना, उसकी एंट्री आपके डेटाबेस में नहीं होगी, वो कॉलम ही नहीं बनेगा। तो फिर उस कॉलम का फ़ायदा क्या है, उसका हम अपना पर्सनल यूज या अपने कंट्रोलर क्लास में या किसी सर्विस क्लास में किसी पर्पज़ के लिए कुछ कहीं ना कहीं हम उसको यूज कर रहे होंगे, ठीक है। इस तरह से हमने बना दिया।
फिर ईमेल के लिए भी बन गया, मोबाइल के लिए भी बन गया, पासवर्ड के लिए भी बन गया, इस तरह से सारी कहानी हो गई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तो हमें क्लियर हो गई होगी कि ये सारा फील्ड क्यों कौन सा है। अगर आपको किसी फील्ड में किसी प्रॉपर्टी में कन्फ्यूजन है तो आप पूछ सकते हो कि क्यों हमने बनाया है। तो आप ये कहोगे कि सर हमने यहाँ कॉलम का नाम हमने नहीं लिया, मैं नहीं चाहता हूँ, आप चाहो तो लेंथ के साथ नेम भी दे सकते हो, यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हो, बट हमें लेने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे कॉलम का नेम भी स्पेसिफाई कर सकते हो, है ना। और साथ ही साथ यहाँ पे वैलिडेशन भी बहुत तगड़े काम करते हैं, है ना। आपको वैलिडेशंस लगाना है तो वैलिडेशन भी यहाँ बहुत अच्छे से लगाया जा सकता है, बट मैं भी वैलिडेशंस पे नहीं जा रहा हूँ, मतलब एक ही बार में पूरा कंसेप्ट नहीं इंप्लीमेंट करूँगा, नहीं तो आप एक सिंगल सिंगल एनोटेशन लगाओगे तो बहुत कुछ हो जाएगा। जैसे अब आपने लगा दिया यहाँ पे at the rate is empty, है ना, या या इज एम्प्टी होता है शायद, या एम्प्टी भी होता है एनोटेशन, बहुत सारे हैं, एम्प्टी लगाते हैं, ठीक है। तो एट द रेट एम्प्टी लगाइए, या इज एम्प्टी लगाइए, या नॉट नल लगा दीजिए, ठीक है ना, नॉट नल, ठीक है, ये हमारा नॉट नल, ठीक है। तो नॉट नल लगाओगे, ये नहीं है, एट द रेट, अच्छा मैंने वो ये मेरे एनोटेशन इसलिए नहीं आ रहे हैं, सॉरी फॉर दैट, मैं भूल गया था कि ये एनोटेशन मेरे इसलिए नहीं आ रहे हैं इज एम्प्टी नॉट नल, क्योंकि मैंने इसके अंदर वो नहीं ऐड करा है जो वैलिडेटेबल होता है, वैलिडेशंस होता है, उसकी एपीआई मैंने डाली नहीं है। नहीं तो स्प्रिंग मतलब जेपीए के अंदर ही बेसिकली अगर मैं वैलिडेशंस की कुछ एपीआई डाल दूंगा तो ये सर्वर साइड वैलिडेशंस अपने आप चेक कर लेगा। सर्वर साइड वैलिडेशन का क्या मतलब है कि भैया ईमेल का लेंथ इतना होना चाहिए, नेम का लेंथ इतना होना चाहिए, पासवर्ड इतना होना चाहिए, इतना करेक्टर हो, तो बस आप सिंगल सिंगल एनोटेशन ऐड करोगे, इसी पे सारा काम हो जाता है। बहुत आसान है, मतलब आगे मैं बताऊंगा। तो फिलहाल है क्या कि हमारे पास नेम हो गया, कॉलम का नाम दे दिया, कुछ के आगे कुछ के आगे नहीं दिया। तो यहाँ पे हमने इमेजेस टाइप की वेरिएबल लिया है, जो कि हमने लिस्ट में जेनरिक टाइप स्पेसिफाई कर दिया, मल्टी पार्ट फाइल, और साथ ही साथ हमने email, mobile, password, status, OTP का एक ये सब फील्ड बना दिया। तो आपने कहा कि इतनी सारी चीज़ें हमने क्यों ले लिया यूज़र क्लास में, तो हम नेम, ईमेल, मोबाइल, पासवर्ड से भी कर सकते थे। तो एक्चुअली है क्या ना कि जब हम एप्लीकेशंस बना रहे हैं तो प्रॉपर हर एक चीज़ भेजेंगे। पहले हम यूज़र को आ, मतलब साइन अप कराएंगे, फिर उसके बाद रजिस्टर साइन अप करा के फिर बाद में प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करवाएंगे। अब प्रोफाइल पिक्चर एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। तो एक से ज़्यादा पिक्चर अगर डाले या कहीं स्टोर करेगा तो उसके लिए हमने इमेजेस लिस्ट टाइप का वेरिएबल ले लिया, है ना। और जैसे यूजर रजिस्टर हो तो उसके लिए एक ओटीपी जनरेट हो जाए, तो इसलिए हमने ओटीपी वेरिएबल ले लिया, है ना। और ओटीपी उसके मेल पे चला जाए तो यहाँ पे मेलिंग एपीआई हम यूज कर लेंगे। देन उसका स्टेटस क्या रहा, सक्सेस हुआ, फेल हुआ, इसके लिए हमने स्टेटस वेरिएबल बना लिया यहाँ पे, है ना। और साथ ही साथ नहीं, स्टेटस इसलिए बनाया है कि उसका एक्ट, उसका स्टेटस कैसा एक्टिव है, इनएक्टिव है, इसके लिए बनाया है हमने, ठीक है। तो ये फील्ड हो गया। देन उसके बाद आप देखिए, मैं ये चाह रहा था कि जब कोई भी यूजर का रजिस्ट्रेशन हो ना, तो जैसे ही रजिस्ट्रेशन हो तो उस टाइम पे उसका डेट टाइम वगैरह मैनेज हो अपने आप, मतलब उस टाइम पे सिस्टम का क्या टाइम था, डेट था, ये करंट टाइम जो है ये मेजर करा जाए। तो इसके लिए आप लोकल डेट, लोकल डेट यूज कर सकते हो, सिंपल डेट फॉर्मेट यूज कर सकते हो। बट डेटाबेस के अंदर ही बेसिकली अगर किसी कॉलम के अंदर आप डेट का फीचर यूज करना चाहते हो, जैसे मेरे पास रजिस्टर्ड टाइम करके एक वेरिएबल है जिसका टाइप है डेट, तो ये अगर डेट को रिप्रेजेंट कर रहा है तो यहाँ पे बेसिकली टेम्पोरल होता है ना, टेम्पोरल। जो टेम्पोरल होता है, this annotation must be specified for the persisted field of the properties of the type java dot util dot date. तो अगर डेट या कैलेंडर अगर आपके पास एप्लीकेशन में आप स्टोर करना चाहते हो तो आप अपने फील्ड को स्पेशली बताओगे कि भैया ये टेम्पोरल है। तो at the rate temporal annotation से ये हम जो है अपने किसी फील्ड को डेट या टाइम मैनेज करना चाहते हो तो वो स्पेसिफाई कर सकते हैं। देन अब ये मैं चाह रहा था कि ये जो डेट टाइम है ये अपने आप मैनेज हो जाए, तो इसके लिए हमने यहाँ पे बेसिकली कॉलम डेफिनेशन इसकी दे दी। यहाँ पे time default current time stamps पे जो है ये अपने आप काम करना शुरू कर दे। सिस्टम का जो भी टाइम स्टैम्प होगा ये अपने आप जैसे कोई रजिस्ट्रेशन होगा किसी यूजर का तो अपने आप करंट टाइम स्टैम्प यहाँ पे मैनेज हो जाएगा और हमें डेट वेट इंसर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे अगर देखिए तो कॉलम में यहाँ पे देखिए करंट टाइम स्टैम्प हो गया और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट जो है जनरेटेड हो गया, तो अपने आप ये टाइम जनरेट हो जाएगा, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। ओटीपी हम जनरेट करवा के डालेंगे, स्टेटस हम किसी भी यूज़र का साइन अप होते ही स्टेटस इनएक्टिव करा देंगे और जब उसका साइन अप हो जाएगा तो उसके स्टेटस को एक्टिव करा लेंगे जब वो ओटीपी से वेरीफाई हो जाएगा तो। अदरवाइज़ यहाँ पे ये सारा डिटेल हो गया। इस तरह से हमारी एक परसिस्ट क्लास, परसिस्ट क्लास या एंटिटी क्लास रेडी है, जिस क्लास के एक ऑब्जेक्ट में हम क्लाइंट साइड से या कहीं से भी डेटा भेजेंगे, android ऐप से डेटा भेजेंगे, और ये जो मेथड है, सॉरी ये जो क्लास है, ये परसिस्ट क्लास जो है वो डेटा को रिसीव करके डेटाबेस में स्टोर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बट देखिए ब्यूटी कितना बढ़िया, कितनी अच्छी चीज़ है यहाँ पे, ये कितना अच्छा कंसेप्ट है कि हमने एक सिंगल लाइन का बस एनोटेशंस ऐड ऐड करना था, उन एनोटेशंस के ऐड करने से हमारे टेबल वेबल कितने बढ़िया तरीके से बन गए। आप जेडीबीसी में यही काम करते तो बहुत टाइम लग जाता आपको, राइट। तो इस तरह से हमारी एंटिटी की कहानी हो गई ख़त्म, राइट। अब हमें क्या करना है, ये हमारा एप्लीकेशन क्लास, एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज़ का भी अभी यूज नहीं है, ये हमारी कंट्रोलर क्लास है। अब हमें क्या करना है, अगर यूज़र का रजिस्ट्रेशन कराना है, साइन अप कराना है तो कैसे कराएंगे। तो यूज़र का साइन अप कराने के लिए देखिए करना क्या होगा, करना ये होगा कि देखिए at the rate request body में यूज़र का ऑब्जेक्ट यहाँ पे आएगा, ये तो एकदम बिल्कुल परफेक्ट है। अब यूज़र अगर ऑब्जेक्ट देगा तो उसके ऑब्जेक्ट को हमें स्टोर करना है कहाँ पे, डेटाबेस में। तो कैसे स्टोर करें, अपना तब बिजनेस लॉजिक कैसे लिखें। तो देखिए बिजनेस लॉजिक को लिखने के लिए आपकी सर्विस लेयर होता है। बेसिकली सर्विस लेयर बनाया इसीलिए गया है कि यहाँ पे आप अपना एक मेथड बनाइए, इंटरफेस बनाइए जहाँ पे अपने मेथड डिक्लेयर कर लीजिए, है ना, और फिर इसकी इंप्लीमेंटिंग क्लास बना दीजिए जहाँ पे अपना प्योर बिजनेस लॉजिक लिखिए, राइट। चलिए ठीक है, तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, ठीक है। तो ये ये जो मेथड है, ये जो मेथड हमने बनाया पब्लिक इंटरफेस यूजर सर्विस नाम का इंटरफेस बनाया, सॉरी, इसके अंदर क्या मेथड्स होगा वो मेथड मैं ऑलरेडी जब बनाया हूँ तो मैं उसे वहीं से उठा लेता हूँ, राइट। तो देखिए मेरे पास यूज़र सर्विस के अंदर ये सब मेथड्स हैं जो आगे ज़रूरत पड़ेगा, वैसे सब ये यूज़र डिफाइंड मेथड हैं जो हम यहाँ पे डिक्लेयर कर रहे हैं, ठीक है। ये सब हम यूज़र डिफाइंड मेथड यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे आ, नहीं नहीं यहाँ पे नहीं, हमारा ऐप है ये रेस्ट ऐप, android ऐप, यहाँ पे ऐसे पेस्ट कर लेते हैं। तो ये सब क्या है, ये सब बेसिकली एक यूज़र डिफाइंड मेथड है जो हम अपने एक इंटरफेस के अंदर डिक्लेयर कर रहे हैं, ठीक है। अब इस मेथड का काम क्या है, देखिए रजिस्टर यूज़र मेथड का काम क्या है। रजिस्टर यूज़र मेथड का काम है कि यहाँ पे कोई भी यूज़र आए, रजिस्ट्रेशन करे, अपना यूज़र ऑब्जेक्ट डाले और रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। फाइंड ईमेल्स मेथड क्या है, ये किसी यूज़र को ईमेल के बेसिस पे फाइंड करेगा। लॉगिन यूज़र मतलब ये नाम से स्पष्ट है कि किससे क्या होने वाला है। अपडेट पासवर्ड, ओटीपी वेरीफाई, है ना, और ये इमेज फैसिलिटी के लिए है, इमेज को रिट्रीव विट्रीव करने के लिए है। मे बी इसका भी हमारे लिए कोई यूज़ नहीं है तो आप हटा भी सकते हो, बट ये सारा जो है आप एक यूज़र के साथ ये सारी फंक्शनलिटी करने वाले हो। तो अगर इमेज वाला नहीं चाहिए तो आप इसे अभी इग्नोर कर दो, अदरवाइज रहने देते हैं, कोई बात नहीं। बट ये सब एक यूज़र डिफाइंड मेथड है, हमने अपना खुद का मेथड बनाया है। तो जब भी बिजनेस लेयर जब हम इंप्लीमेंट करते हैं कोडिंग में, तो हम क्या करते हैं, हमें पता है कि भैया ये हम काम करने वाले हैं, तो हम एक इंटरफेस बना के उतने मेथड डिक्लेयर कर लेते हैं। तो ये तो यूज़र के लिए है। कल को अगर मान लीजिए कोई प्रोडक्ट हमें शो कराना है तो प्रोडक्ट के लिए अलग सर्विस बनेगा, प्रोडक्ट के लिए अलग कंट्रोलर बनेगा, प्रोडक्ट की अलग एंटिटी बनेगी। तो ये एंटिटीज़ कंट्रोलर सर्विस जो है हर क्लासेस के लिए, हर मॉड्यूल के लिए अलग अलग बनता है। अब आप क्या करेंगे, अब एक क्लास बनाएंगे, ठीक है ना, एक क्लास बनाएंगे, इस क्लास का नाम रख देंगे user, user service I M P, नाम तो कुछ भी रख दो। तो यूज़र सर्विस I am P का मतलब यूज़र सर्विस इम्प्लीमेंटेशन बेसिकली, है ना, क्योंकि हम यहाँ पे इसी यूज़र सर्विस की इम्प्लीमेंटेशन प्रोवाइड करने जा रहे हैं, राइट। तो हमने क्या कर दिया, यहाँ पे इम्प्लीमेंट्स कर दिया इसको, यूज़र सर्विस को, है ना। तो यूज़र सर्विस को हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर लिया जो हमने इंटरफेस बनाया था, और उसकी इम्प्लीमेंटिंग क्लास हम यहाँ पे बना देते हैं, ऐड अनइम्प्लीमेंटेड मेथड। जैसे हम क्लिक करेंगे ऐड अनइम्प्लीमेंटेड मेथड, यहाँ पे सारे मेथड की डेफिनेशन आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम इन मेथड्स के अंदर बेसिकली लिखने वाले हैं लॉजिक, और ये हमारी class basically service layer class है। तो इस क्लास के बारे में हम अपने स्प्रिंग को कैसे बताएंगे, स्प्रिंग बूट के कंट्रोलर को, इसके कोर कंटेनर को कैसे बताएंगे कि ये हमारी कंट्रोलर क्लास है, सॉरी सर्विस क्लास है। तो इसके लिए आप at the rate service annotation होता है वो लगा लीजिए। तो अगर at the rate service annotation लगा दोगे तो ये सर्विस लेयर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा कि ये हमारी एक सर्विस लेयर है। तो सर्विस लेयर में प्योर हम इंसर्शन का और अपडेशन का और जो भी कोड है मेन बिजनेस लॉजिक यहीं पे लिखते हैं, ठीक है। तो हम और कंट्रोलर लेयर में क्या करेंगे, हम सर्विस को बेसिकली कॉल करेंगे, यूज करेंगे। तो क्वेश्चन है कि सर्विस, हम बेसिकली सर्विस को यूज करेंगे, तो अब ये जो यूज़र सर्विस है ये इंटरफेस है, तो हम क्यों ना एक काम करें, हम अपने कोड में अगर हम सर्विस को यूज़ करना चाहते हैं तो हम ऐसे लिख दें कंट्रोलर के अंदर, हम कंट्रोलर के अंदर लिख दें यूज़र सर्विस और इसे इंपोर्ट कर लेते हैं।
And then user service, user service is equals to new user service implementation. इस तरह से हम इसको ऑब्जेक्ट बना लें, राइट। और ऑब्जेक्ट बना के तो जो भी इसकी इम्प्लीमेंटिंग मेथड्स होते हैं, मतलब इस इंटरफेस के रेफरेंस पे डॉट लगा के जो रजिस्टर है, लॉगिन है, ये सब मेथड हम कॉल कर लेंगे। लेकिन गाइस ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप स्प्रिंग बूट यूज़ कर रहे हो जिसमें एक कंसेप्ट यूज़ होता है जिसको बोलते हैं ऑटो वायरिंग। तो ऑटो वायरिंग जो कंसेप्ट है उसमें होता क्या है कि अगर आप अपना रेफरेंस वेरिएबल क्लास लेवल पे ऐसे डिक्लेयर कर दो तो बस आपको डिक्लेयर करना है और कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे एक एनोटेशन यूज करना है at the rate auto wired, बस at the rate auto wired लगाने से क्या हो जाएगा, इस पर्टिकुलर इंटरफेस की इम्प्लीमेंटिंग क्लास का जो ऑब्जेक्ट होगा वो स्प्रिंग बूट खुद ही बनाएगा, स्प्रिंग का कोर कंटेनर खुद ही बनाएगा और यहाँ पे ऐड कर देगा, दैट्स इट. कितना मज़ेदार चीज़ है, यहाँ ऑटो वायर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो फिर आप क्या करिए, इस सर्विस लेयर पे क्या कर दीजिए, आप इस सर्विस में लेयर पे डॉट करके और मेथड चला दीजिए, कौन सा, रजिस्टर, जिसमें यूज़र से आने वाला जो यूज़र का जेएसएन ऑब्जेक्ट है वो पूरा ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास कर दीजिए, इसे रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। लेकिन आपने कहा कि सर ये रजिस्ट्रेशन का कोड जो है ये है कहाँ पे, यहाँ एरर क्यों आ रहा है, यहाँ पे रिटर्न टाइप यूज़र है तो यहाँ यूज़र हमने दे रखा है, but why is the error, I don't know. आपको लग रहा है क्या कुछ, क्यों एरर आ रहा है? ये रिटर्न यूज़र ही तो लिखा हुआ है, हमने क्या गुनाह किया है, रिटर्न टाइप तो यूज़र है, यूज़र का ऑब्जेक्ट बना नहीं है क्या, इसलिए नहीं, यूज़र का ऑब्जेक्ट तो यही है, तो यूज़र का रेफरेंस वेरिएबल है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया यूज़र का रेफरेंस वेरिएबल। एक मिनट, यहाँ पे लिख दिया हमने यूज़र और इसको सेव कर दिया, पता नहीं ऐसे कर, मुझे लग रहा है सेव नहीं था इसलिए ऐसे जो भी है। अच्छा <clears throat> तो अब यहाँ से रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, लेकिन रजिस्ट्रेशन होगा कैसे, यहाँ पे एक क्वेश्चन आ जाएगा कि इसका रजिस्ट्रेशन होगा कैसे। अभी रजिस्ट्रेशन का तो कोड हमने लिखा नहीं, लॉजिक लिखा नहीं, हमने सर्विस लेयर में हमने रजिस्टर मेथड को तो कॉल कर दिया, लेकिन अगर रजिस्ट्रेशन का कोड देखो तो यहाँ पे तो कोड लिखा नहीं हुआ है। तो क्या करना पड़ेगा, हमें डेटाबेस कनेक्शन चाहिए होगा। डेटाबेस कनेक्शन स्टेब्लिश करके यहाँ पे इंसर्ट इनटू टेबल नेम वगैरह वगैरह ये सब क्वेरी लिखनी पड़ेगी। जब यहाँ इंसर्ट इनटू टेबल नेम करके क्वेरी लिखी जाएगी तो आपका जो डेटाबेस में डेटा है वो बेसिकली स्टोर हो जाएगा, राइट। तो कहने का मतलब डेटाबेस में डेटा स्टोर करने के लिए बेसिकली हमें इंसर्शन का क्वेरी यहाँ पे लिखना पड़ेगा। लेकिन देखिए जेपीए हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, हम जावा परसिस्टेंस एपीआई यूज़ कर रहे हैं। हम जेपीए बेसिकली इसलिए यूज़ कर रहे हैं, हम जेपीए इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि हमें जो रजिस्ट्रेशन का कोड वोड लिखने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि वो ओआरएम फैसिलिटी को खुद ही इम्प्लीमेंट करता है। बात समझ में रहा है, वो ओआरएम फीचर को ऑलरेडी इम्प्लीमेंट करता है, है ना। तो ओआरएम फीचर को ये चूंकि यूज़ करता है तो इसीलिए आपको यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत है नहीं, है ना।
तो कैसे वो बेसिकली कोड लिखा जा सकता है, उस कोड को लिखने के लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक कंसेप्ट होता है रेपोजिटरी का। तो यहाँ पे आप रिपोजिटरी बना लीजिए, है ना। तो अगर आप यहाँ पे रिपोजिटरी बना दोगे तो इससे आपका काम हो जाएगा बिल्कुल आसान, ठीक है। तो रिपोजिटरी लेयर यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करते हैं कि रिपोजिटरी लेयर कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे बेसिकली ये एंटिटी लेयर हो गया हमारा, ठीक है। ये हमारा हेल्पर, इसमें हमें कुछ करना नहीं है अभी। अब हम रिपोजिटरी लेयर इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं। तो हम यूज़र की रिपोजिटरी के लिए एक क्लास बना देंगे यूज़र रेपो, राइट। तो हमने user repo S I T O R ऐसे लिख देते हैं। ओके, यूज़र रिपोजिटरी हमारे ऑलरेडी बनी हुई है, सॉरी यार, एक इंटरफेस है जो हमने ऑलरेडी बना रखा है यहाँ पे, यूज़र रिपोजिटरी कल बनाया था, ठीक है। तो हमें बनाने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। अच्छा, ये जो रिपोजिटरी है इसको रिपोजिटरी कैसे बताया जाए, तो एट द रेट रिपोजिटरी करके एक एनोटेशन होता है, ये लगा दोगे तो इससे ये प्रूफ हो जाएगा भैया ये हमारा रिपोजिटरी है, और हमारे स्प्रिंग के कंटेनर को भी पता चल जाएगा और वो इसको इंस्टेंशिएट भी कर लेगा वो, है ना। देखिए कोई भी क्लास अगर आप बना रहे हो तो उसका इंस्टेंशिएशन, उसका ऑब्जेक्ट क्रिएशन जरूरी है ना। तो कहीं पे आपने at the rate auto वार लगा दिया, कहीं एट द रेट सर्विस लगा दिया, सर्विस लेयर पे एट द रेट सर्विस लगाओ, एंटिटी लेयर पे एट द रेट एंटिटी लगाओ, है ना, और रिपोजिटरी लेयर पे एट द रेट रिपोजिटरी लगा दो, है ना। ये रिपोजिटरी में होता क्या है, देखिए रिपोजिटरी कंसेप्ट जो है बड़ा आसान है। इसमें क्या होता है कि बेसिकली जो डेटाबेस में इंटरेक्शन वाली चीज़ें होती है ना, इंसर्ट अपडेट डिलीट वाली क्वेरी, वो होती है। तो वो हमें कैसे करना पड़ेगा, हमें बेसिकली एक इंटरफेस बनाना जो कि हमने बना दिया, और इसमें जो है हमारे पास जेपीए के अंदर बेसिकली एक जेपीए रिपोजिटरी होती है, एक जेपीए रिपोजिटरी होती है, क्रड रिपोजिटरी भी होती है। तो जेपीए रिपोजिटरी को आप एक्सटेंड कर दीजिए, है ना, अपनी अपनी इंटरफेस में जेपीए रिपोजिटरी को एक्सटेंड कर दीजिए। और जेपीए रिपोजिटरी के अगर बारे में आप जाके देखोगे तो जेपीए रिपोजिटरी जो है एक इंटरफेस है जो कि एक्सटेंड करता है पेजिंग एंड सॉर्टिंग रिपोजिटरी, और ये क्वेरी इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करता है। और पेजिंग एंड सॉर्टिंग में भी जब आप जाओगे आगे चल के जाके देखोगे तो ये बेसिकली यहाँ पे जो पेजिंग एंड सॉर्टिंग का फैसिलिटी रखता है। और इसमें देखिए क्रड रिपोजिटरी भी एक होता है, तो हम चाहे तो अगर क्रड ऑपरेशन कर रहे हैं तो क्रड रिपोजिटरी को यूज़ कर लें, बट कहीं ना कहीं क्रड रिपोजिटरी पेजिंग सॉर्टिंग को यूज़ करता है और जेपी रिपोजिटरी के पास सारा फीचर होता है। तो कहीं ना कहीं ये हमारा एक चाइल्ड इंटरफेस है जो कि क्रड से बनाया गया है, जिसके पास ज़्यादा फीचर है, एडवांस फीचर है, इसलिए हम इसको यहाँ पे एक्सटेंड कर दिए। तो यहाँ पे बेसिकली देखिए टी और आईडी आ रहा है। टी आईडी का मतलब यहाँ पे जेनरिक टाइप हमें बताना होता है कि जिस जिस एंटिटी के लिए रिपोजिटरी बना रहे हो, तो हम बेसिकली यूज़र एंटिटी के लिए बना रहे हैं, तो यहाँ पे हम यूज़र दे देते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ यूज़र में ऐसा कौन सा फील्ड है जो प्राइमरी की है, उसका टाइप क्या है, तो उसका टाइप इंटीजर है जो हमारी प्राइमरी की है, तो यहाँ पे इंटीजर हम मेंशन कर देते हैं, राइट। तो हमें क्या करना है, बस इतना ही करना है और कुछ नहीं करना, नथिंग, कोई सिंगल लाइन का कोड नहीं लिखना है यहाँ पे। बस एक इंटरफेस बना के जेपी रिपोजिटरी से एक्सटेंड करके इसे एट द रेट रिपोजिटरी तो एनोटेट कर देंगे, दैट्स इट. अभी जो जेपीए रिपोजिटरी है, इसी रिपोजिटरी के अंदर ऑलरेडी कुछ मेथड्स पड़े हुए हैं, जैसे फाइंड करने का, सेव करने का, अपडेट करने का, डिलीट करने का, गेट करने का, स्टोर करने का, फेच करने का, सब मेथड है। Find, get, load, fetch, find all, find ID वगैरह वगैरह।
तो आपको क्या करना है, आपको इन इंटरफेस, अपना इंटरफेस बनाया और इंटरफेस में जेपीए रिपोजिटरी को एक्सटेंड कर दिया, तो इसका मतलब हमारी इंटरफेस के पास वो सारा फीचर आ गया, राइट। अब चूंकि एट द रेट रिपोजिटरी आपने लगा दिया है तो आपको अपनी इंटरफेस की इंप्लीमेंटिंग क्लास खुद नहीं बनाना है, ये खुद कौन करके दे देने वाला है, ये स्प्रिंग बूट खुद ही कर देगा, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन कर देगा, है ना। हमा-, हमारे लिए कुछ भी एफर्ट की ज़रूरत है ही नहीं, है ना, बढ़िया चीज़। तो फिर हमें करना क्या है, हमें बस ये जेपीए रिपोजिटरी, यूज़र रिपोजिटरी को अपने सर्विस लेयर में यूज कर लेना है, दैट्स इट। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ट्रिकी चीज़ें हैं। यहाँ पे क्या कर लीजिए, अपनी क्लास के अंदर यहाँ पे लिख दीजिए यूज़र रिपोजिटरी, यूज़र रेपो, है ना, और उसके बाद यहाँ से क्या कर दीजिए, इसको इंपोर्ट कर लीजिए, राइट, इसको इंपोर्ट कर लीजिए एंड यहाँ पे लगा दीजिए भैया annotation at the rate auto wired, ताकि इस रिपोजिटरी की इम्प्लीमेंटिंग क्लास आपको यहाँ पे ऑटो वायर्ड हो जाए, आपको कुछ नहीं करना। एंड देन आप एक सिंगल लाइन के कोड से आपका पूरा का पूरा रजिस्ट्रेशन हो जाने वाला है, और वो लाइन है user repo dot what save. Save method में आपको अपना ये यूज़र का जो ऑब्जेक्ट है वो उठा के डाल देना। आपने कहा यार सर सेव मेथड हमने तो नहीं बनाया, हमें बनाने की ज़रूरत नहीं है ना, क्योंकि सेव मेथड जो है ये बेसिकली हमारे पास ऑलरेडी जेपीए रिपोजिटरी में पड़ा हुआ है और उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है ऑलरेडी स्प्रिंग ने दे रखी है, हमें कुछ भी नहीं करना, नथिंग। बस इतना करने से हमारा ये सारा जो लेयर है, सारी कहानी जो है पूरा ख़त्म हो चुका है। अब आप सोच लो कि हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, हम O R M feature use कर रहे हैं, ना कि हमें एसक्यूएल क्वेरी लिखने की ज़रूरत है। हमें सिंगल लाइन की एसक्यूएल क्वेरी लिखने की जरूरत नहीं है कहीं पे भी, कोई इंसर्ट क्वेरी नहीं, कोई डेटाबेस कनेक्शन नहीं स्टेब्लिश करना, सब कुछ हो रहा है अपने आप। बस आप ऑब्जेक्ट के साथ खेलो, आप केवल अपने बिजनेस लॉजिक पे ध्यान दो, आप ये ना ध्यान दो कि कौन सा कौन सा क्या नाम है एसक्यूएल क्वेरी बनेगा या डेटाबेस कनेक्शन कैसे आएगा, ये सब उसी की जिम्मेदारी है। सेव मेथड चलाओ, अपने आप डेटाबेस कनेक्शन स्टेब्लिश हो जाएगा, सारा काम हो जाएगा। इंसर्ट क्वेरी अपने आप फायर हो जाएगी, प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट अपने आप चल जाएगा, है ना बढ़िया। तो ठीक है भाई, तो चीज़ें कैसे कैसे चल रही हैं एक बार मैं फ्लो बताता हूँ आपको। जब सबसे पहले रिक्वेस्ट आएगी ना तो इसी कंट्रोलर पे ही आएगी। आप रिक्वेस्ट से जैसे रजिस्टर यूआरएल को कॉल करोगे तो आप जेसन के फॉर्म में डेटा भेजोगे, जेसन के फॉर्म में वो सारा डेटा यहाँ पे आएगा और इधर रिस्पॉन्स बॉडी के थ्रू वो सारा डेटा जो है यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स में कन्वर्ट हो जाएगा, डिकोड हो जाएगा, है ना, इनकोड हो जाएगा सॉरी, क्योंकि आप तो भेजोगे जेसन, और उसके बाद उस यूज़र ऑब्जेक्ट में स्टोर होके उस डेटा को हमने पूरा का पूरा उठा के भेज दिया यूज़र सर्विस लेयर पे, यानी कि कंट्रोलर से सीधे हम गए सर्विस लेयर पे। देखिए कंट्रोलर से सर्विस लेयर पे बाद में जाएंगे, कंट्रोलर के अंदर जो यूज़र है पहले ये कॉल हुआ, और यूज़र क्लास क्या है, यूज़र आइडेंटिटी, है ना। तो जैसे ही जितने भी यूज़र से आने वाला डेटा है वो सारे इस बीन के अंदर, इस सेटर, सेटर के अंदर जाके सेव हो जाएगा, है ना, जो आपने at the rate response body लगाया है। तो फॉर्म से आने वाला सारा डेटा अपने आप यूज़र क्लास में खोजा जाएगा कि कौन कौन से फील्ड हैं भाई, क्या आईडी नाम से फील्ड है या नहीं, नेम नाम से है या नहीं, ईमेल नाम से है नहीं, जो जो उसको फील्ड मिलेगा उस उस फील्ड में उठा के डेटा को इंसर्ट कर देगा, यूज़र के ऑब्जेक्ट में रख लेगा। या हमने यूज़र सर्विस इंटरफेस को ऑटो वायर कर रखा है। यूज़र सर्विस इंटरफेस एक इंटरफेस है जिसमें हमने अपने कॉमन मेथड्स डिक्लेयर कर रखे हैं, यूज़र डिफाइंड मेथड्स, जिसके, जिसमें जिसका मीनिंग है कि भाई रजिस्ट्रेशन करेंगे, लॉगिन कराएंगे, अपडेट कराएंगे, ओटीपी वेरीफाई कराएंगे, सब मेथड हमने बना दिया, राइट। एंड उसके बाद जब हम यहाँ पे ऑटो वायर होगी तो यहाँ पे इस इंटरफेस की इंप्लीमेंटिंग क्लास का ऑब्जेक्ट ऑटो वायर होगा, है ना। एंड then उस ऑब्जेक्ट के ऊपर आपने उसका रजिस्टर मेथड चलाया जिसको आपने यूज़र का ऑब्जेक्ट उठा के दे दिया। तो ये जो रजिस्टर चलेगा ये बेसिकली इस इंटरफेस का कॉल होगा, लेकिन इसमें ऑब्जेक्ट इसकी इंप्लीमेंटिंग क्लास का होगा, तो यानी कि यूज़र इंटरफेस की implementing class that is user service implementation वो कॉल हो जाएगा। यहाँ पे यूज़र का ऑब्जेक्ट आ गया। अब इसको डेटा स्टोर करने के लिए बेसिकली चाहिए सेव वेब, सेव वगैरह मेथड। अब ये सेव वेब मेथड कहाँ से मिलेगा, बेसिकली रेपोजिटरी में। इसलिए हमने अपना एक इंटरफेस बनाया जिसको जेपी रेपोजिटरी से एक्सटेंड कर दिया, जिसमें जेनरिक टाइप यहाँ स्पेसिफाई करते हुए इसे एट द रेट रेपोजिटरी से एनोटेट कर दिया। अब ये जो जेपीए रिपोजिटरी है इसको हमने ऑटो वायर कर दिया सर्विस लेयर में। मतलब सिंपल सा मतलब कंट्रोलर यूज करती है एंटिटी को, कंट्रोलर यूज करती है एंटिटी को और साथ में सर्विस लेयर को कॉल करती है, सर्विस लेयर जेपीए रिपोजिटरी लेयर को कॉल करती है, उसके अंदर सेव मेथड है जिससे हमारा सारा डेटा जो है डेटाबेस में सेव हो जाने वाला है। That's it. अभी हम कुछ लॉजिक नहीं लिखेंगे, नथिंग, बस हम देखते हैं कि हमारा डेटा सेव हो रहा है कि नहीं। इधर देखिए मेरा पोस्टमैन ओपन होगा ऑलरेडी, और यहाँ पे मुझे क्या करना है, बस अपनी रिक्वेस्ट भेजना है, राइट। तो रिक्वेस्ट कैसे बना के भेजेंगे, इस बात का ध्यान रहे कि जब भी आप डेटा भेजेंगे, देखिए सर रजिस्टर करके लिखा हुआ है, यह है नेम, ईमेल, मोबाइल, पासवर्ड, ये सारा डेटा हम यहाँ से भेज ही रहे हैं। जेसन के फॉर्म में डेटा भेजेंगे जो कि हमने लास्ट टाइम में बताया था। इसका जो नाम है नेम, ईमेल, मोबाइल, ये जो बिल्कुल डिट्टो वही होना चाहिए जो कि हमने आपको बताया था, जो कि हमारे बीन के अंदर यानी कि एंटिटी क्लास के अंदर जो हमारे डेटा मेंबर्स हैं। तो जब कोई यूज़र रजिस्ट्रेशन करेगा तो हम चार ही डेटा लेकर रजिस्ट्रेशन करते हैं ना ज़्यादातर। ज़्यादा जितना बड़ा डेटा रखोगे तो उतना ज़्यादा वो बोर हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन करेगा ही नहीं आपकी वेबसाइट में या आपकी ऐप में। रिक्वेस्ट हिट मारते हैं, जैसे मैंने रिक्वेस्ट हिट मारा, ठीक है, तो वहाँ से कुछ रिस्पॉन्स आएगा, देखते हैं क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। देखिए हमारे पास जो है सक्सेसफुली रिस्पॉन्स इस तरह से आ रहा है, बट यहाँ पे देखिए रिस्पॉन्स में बहुत सारा चीज़ आ रहा है, है ना। कुछ डेटा नल आ रहा है क्योंकि जहाँ पे डेटा कुछ है ही नहीं वहाँ नल आ रहा है, जिसमें डेटा है वो डेटा वैल्यू रिटर्न कर रही है ना। इट मीन्स हमारा डेटा डेटाबेस में सेव हो गया। सेव हुआ या नहीं तो देखिए इसके लिए इंसर्ट क्वेरी यहाँ पे फायर हुई है ना, अपने आप इंसर्ट क्वेरी चल रही है, तो इसका मतलब ये अब ना प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट देखिए चल रहा है कि नहीं चल रहा है, प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट ही बता रहा है ये। ये सब ऑटो कॉन्फ़िगरेशन का ही कमाल है। सोचो आपको लग रहा है कि स्प्रिंग बूट कितना कठिन है, इसके जितना आसान तो कोई चीज़ बना ही नहीं है। अब क्या पढ़ोगे आप इससे, सिंपल चीज़ है ना। तो आपने क्या करा, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम यहाँ पे लिख दीजिए यूज़र और एंटर मारिए, तो आप देखिए यूज़र का जो इन्फॉर्मेशन है डेटाबेस में यहाँ पे सेव हो गया।
और साथ ही साथ आपका टाइम स्टैम्प भी मैनेज हो गया, यहाँ पे देखिए टाइम स्टैम्प मैनेज हो गया, यहाँ पे ओटीपी मैनेज हो गया, ईमेल, मोबाइल, पासवर्ड सब कुछ सही है ना, परफेक्ट है। बट यहाँ पे हमें थोड़ा सा अभी अपडेशन करना है, क्या कि मुझे कुछ यहाँ पे ऐसा लॉजिक लिखना है कि भाई अगर इसी ईमेल से एक यूज़र रजिस्टर हो जाए दोबारा रजिस्टर ना हो, इस ईमेल से जब जैसे यूज़र रजिस्टर हो, अच्छा ये गलत हो रहा है भाई, पासवर्ड में ये उल्टा जा रहा है क्या, मैंने गलत लिखा रहा क्या, एक मिनट देखो, उल्टा हो रहा है, कुछ कुछ गलत हो रहा है, लेट मी चेक ईमेल, हाँ पासवर्ड में मैंने पासवर्ड में उल्टा लिखा ही है मैंने, मोबाइल में मोबाइल ये पर, तो इसीलिए जैसा लिखा होगा वैसा जाएगा ना। तो बेसिकली इस तरह से हमारा डेटा सेव हो गया, लेकिन हमें इस डेटा को सेव करने के साथ साथ जैसा हमें डेटा हमें रिटर्न भी करा दिया, अब हमें कुछ और भी काम करना है, जैसे वे जैसे ईमेल सेंड कराना है, है ना। तो ईमेल सेंड करने के लिए ओटीपी जनरेट करानी है, उसके लिए हमें ओटीपी का कोड लिखना पड़ेगा कि ओटीपी कैसे जनरेट हो, मेल एपीआई यूज़ करनी पड़ेगी। और साथ ही साथ यहाँ पे बेसिकली जब इसे यूज़र रजिस्टर हुआ तो रजिस्ट्रेशन से पहले हम यहाँ पे एक सेलेक्ट क्वेरी चलाएंगे, जिससे ईमेल के बेसिस पे उसका डेटा फेच कराएंगे, चेक कराएंगे कि भैया यूज़र ऑलरेडी तो एग्जिस्ट नहीं करता है, अगर एग्जिस्ट करता है तो उसके लिए हम प्रॉपर मैसेज प्रिंट कराएंगे, राइट। तो ये बेसिकली यहाँ तक कहानी हो गई। अगर आपका कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। हम्म, बताइए भाई।